तो दोस्तों आज के इस वीडियो पे हम बात करेंगे सोलाना प्रोजेक्ट के बारे में। काफ़ी सारे लोगों के ये क्वेश्चन थे, सोलाना में अभी फ़िलहाल क्या चल रहा है, क्या सोलाना प्रोजेक्ट भी लूना की तरह हमें यहाँ पर धोखा दे सकता है, क्या आखिर सोलाना में चल रही है, क्या हमें सोलाना पे ट्रस्ट करनी चाहिए, किस प्राइस में हमें बाय करना चाहिए, इसके बारे में मेक श्योर कि वीडियो को आप पूरा देखो, जिसमें आप सोलाना के जो भी अभी फ़िलहाल रिसेंट जो भी यहाँ पर डिटेल्स है, जो भी यहाँ पर न्यूज़ है वो आप समझ सको, और जो भी अगर आप बाई सेल करना चाहो उसमें आपको यहाँ इस वीडियो को देखकर काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल सकती है। तो वीडियो को आपको पूरा देखना है। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम की लिंक मिलेगी, उसे आप वहाँ पर ज्वाइन कर लेना, जहाँ पे मार्केट की जो अपडेट हो कॉल्सो मैं वहाँ पर शेयर करता हूँ। रिसेंटली दोस्तों हमने फॉरेक्स ट्रेडिंग भी शुरू की है, तो उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिलेगी, तो टेलीग्राम में आप उसे भी वहां पे ज्वाइन कर सकते हो और चाहो तो आप हमारे साथ फॉरेक्स ट्रेडिंग शुरू कर सकते हो। तो यहाँ पर अगर हम इसके न्यूज़ के बारे में बात करें और क्या इसमें फ़िलहाल हमें देखने को मिल रहा है, तो मैं आपको बता दूं सोलाना की जो नेटवर्क है वो काफ़ी ज़्यादा स्पीड है, काफ़ी ज़्यादा अगर हम इथेरियम के मुकाबले यहाँ पर बात करें तो इजी टू यूज है। और यहाँ पर अगर देखें तो काफ़ी लो फीस यहाँ पर है, मतलब अगर आप किसी को यहाँ पर सोलाना नेटवर्क पे सेंड करते हो किसी भी तरह के प्रोजेक्ट को, तो काफ़ी लो फीस में यहाँ पर चली जाती है। दूसरी अगर हम यहाँ पर बात करें तो जो इसकी स्पीड है वो भी काफ़ी ज़्यादा है। तो वन ऑफ द मोस्ट यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा फेमस ब्लॉकचेन है और लोग काफ़ी ज़्यादा इसे पसंद करते हैं, क्योंकि इसकी जो स्केलेबिलिटी है, जो इसकी यहाँ पर ट्रांजैक्शन फ़ीस है वो काफ़ी कम है, साथ में जो इसकी स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, काफ़ी फास्ट है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जो उसके यहाँ पर फीचर्स होते हैं वही उसके लिए कभी-कभी उसके मुसीबत के कारण बनते हैं। तो सोलाना में ही हमें वही देखने को मिल रहा है। एक्चुअली में हुआ ये है कि इसकी जो फ़ी है वो काफ़ी कम है, जो इसकी ट्रांजैक्शन फ़ी काफ़ी कम है और साथ में काफ़ी स्पीड है। और यहाँ पे सोलाना नेटवर्क में ओपन सीक्रेट में आप जाकर काफ़ी सारे एनएफटी बाय कर सकते हो। इस तरह के एनएफटी के काफ़ी बड़े प्लेटफॉर्म जो है वो सोलाना नेटवर्क को अभी यूज कर रहे हैं। तो जो भी एनएफटी को बाय सेल करते हैं उसके लिए सोलाना नेटवर्क काफ़ी अच्छा है। लेकिन यहाँ पर इसी चीज़ का बेनिफिट उठाया जा रहा है क्योंकि इसकी ट्रांजैक्शन फ़ी काफ़ी कम है और यहाँ पे जो इसकी स्पीड है, ट्रांजैक्शन स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो ऐसे में कई सारे बोट्स इसके नेटवर्क पे अब यहाँ पर अटैक हुए हैं, कई सारे बोट यहाँ पर इसके नेटवर्क पर अटैक किए, जिस कारण से इसकी जो ब्लॉकचेन है वो जहाँ पे इसके जो ब्लॉक होते हैं वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा उसमें मिस कंफ्यूजन या फिर काफ़ी ज़्यादा उसमें प्रॉब्लम हो रही है। तो इसके जो नेटवर्क है उसमें कई बॉट्स के यहाँ पर अटैक हुए हैं, जिस कारण से इसके नेटवर्क में आउटेज आया है। और अगर हम यहाँ पे बात करें तो अगर आप सोलाना को यहाँ पर कहीं भी विड्रॉल कर रहे हो या फिर इसके नेटवर्क में किसी भी प्रोजेक्ट को, किसी भी एनएफटी को बाई सेल या फिर विड्रॉल कर रहे हो, तो वहाँ पर आप इसके नेटवर्क में अगर देखोगे तो या तो वो कंजेस्टेड या फिर वो ऑन प्रोसेस या फिर विड्रॉल में किसी तरह के इशू आपको देखने को मिल रहे हैं। तो रीजन यहाँ पर यही है कि इसके बोट्स में इसके जो नेटवर्क है बोट्स के थ्रू यहाँ पर अटैक किया गया है।
और ये जो अभी इसके नेटवर्क को होल्ड किया गया है, रोका गया है, तो एक्चुअली में ये लगाकर मतलब कल जो ये होल्ड हुई है ये लगाकर नौ बार यहाँ पे होल्ड हो चुकी है। तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा एक सोचने वाली बात है कि इतनी बड़ी प्रोजेक्ट है, इसमें नौ बार यहाँ पे इसके नेटवर्क पे हमले हुए, इसके नेटवर्क पे अटैक हुए, लेकिन अभी तक सोलाना की तरफ से कुछ खास इसमें इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा है। बार बार अटैक होना कहीं ना कहीं एक कमजोरी बताती है। जैसे कि अगर हम मार्केट में अगर देखें, अगर टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू देखें तो जब किसी सपोर्ट को बार बार यहाँ पे रिटेस्ट किया जाता है तो हम यहाँ पे उसे काफ़ी ज़्यादा हम एक अंदाज लगाते हैं कि वहाँ से ये सपोर्ट ब्रेक हो सकती है। तो ठीक इसी तरह से नौ बार इसके नेटवर्क पे अटैक हुए और नौ बार यहाँ पे इसे फिर से ठीक किया जा रहा है। तो बेसिकली इसके नेटवर्क को नाइन बार नौवीं बार इसे यहाँ पे ठीक किया गया। अभी फ़िलहाल सब सही है। सोलाना के जो भी अभी आप विड्रॉल डिपॉजिट करना चाहते हो वो आई थिंक यहाँ पे हो जा रही है। लेकिन ये सोलाना की ब्लॉकचेन काफ़ी फेमस ब्लॉकचेन है और ऐसे टाइम पे इस बेयर मार्केट में जब इस तरह के कंजस्टेड का हमें सीन देखने को मिलता है या फिर इस तरह के न्यूज़ हमें देखने को मिलती है तो कहीं ना कहीं एक चिंता होती है कि कहीं ये न भी लूना की तरह क्रेश ना हो जाए, कि कहीं ये भी ना लूना की तरह यहाँ पर ख़त्म ना हो जाए। अगर सोलाना में इस तरह की चीज़ें हमें देखने को मिले, अगर इसी तरह से इसके नेटवर्क में हमें बार बार अगर जो बोट्स होते हैं उसके अटैक हमें देखने को मिले, बार बार अगर इसके नेटवर्क को रोका गया तो इसमें काफ़ी सारे प्रॉब्लम आ सकते हैं। जैसे अगर हम बात करें तो सोलाना नेटवर्क पे कई सारे डैप्स चलते हैं और अगर इसके नेटवर्क में इसी तरह से प्रॉब्लम आई तो कहीं ना कहीं ये डैप्स जो है वो यहाँ पर उसके जो यूजेस है वो यहाँ पर कम होंगे, जिस कारण से जो सोलाना की बाइंग है वो यहाँ पर कम होगी और साथ में जो इसकी सेलिंग प्रेशर होगी वो यहाँ पर ज़्यादा हो सकती है। साथ में अगर सोलाना के टोटल लॉक वैल्यू को आप देखोगे तो वो भी कहीं ना कहीं कम हो रही है। और दूसरी र्यूमर्स हमें ये देखने को मिल रहा है कि जो इसके अर्ली इन्वेस्टर है जिसने इसके आईसीओ प्राइस में यहाँ पर इसे बाय किया था thirty cent, seventy cent, one dollar इस तरह से, वो फिलहाल इसे यहाँ पर सेल आउट कर सकते हैं। तो ऐसी र्यूमर्स आ रहे हैं, हालांकि अभी इसके फिलहाल कोई अपडेट नहीं है, लेकिन अगर वहाँ से वो यहाँ पर सेल आउट करते हैं तो इसकी प्राइस में आपको और डाउन आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन कुछ गुड न्यूज़ के बारे में यहाँ पर बात करें तो अभी फ़िलहाल सोलाना को सपोर्ट करने के लिए काफ़ी सारे यहाँ पर ब्रांड या फिर काफ़ी सारे प्रोजेक्ट यहाँ पर सामने आ रहे हैं। आप देख सकते हो Alchemy is bringing its blockchain node infrastructure to Solana. तो सोलाना के लिए एल्केमी यहाँ पर अपनी ब्लॉकचेन नोड को यहाँ पर ला रही है। तो इस तरह के काफ़ी सारे अभी फ़िलहाल आपको यहाँ पर न्यूज़ देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो blockchain tool kit Alchemy launch Solana develop platform, तो इस तरह के काफ़ी सारे अभी फ़िलहाल न्यूज़ देखने को मिल रहे हैं जो सोलाना को अभी यहाँ पर सपोर्ट यहाँ पे मिल रही है। अगर सोलाना के बारे में अभी और भी कुछ समझें तो अगर हमको अगर हम यहाँ पर ये देखें तो सोलाना की जो सिस्टम है वो अभी भी एक तरह के अभी फर्स्ट इनिशियल स्टेज पे है, क्योंकि जो इसकी नेटवर्क है वो अभी फ़िलहाल बीटा वर्जन पे ही वर्क कर रही है। अगर हम यहाँ पे बात करें तो इसमें कई तरह के वर्जन चलते हैं। जब ये कोई भी प्रोजेक्ट सक्सेस होती है तो उसमें आपको अल्फ़ा या फिर मेननेट इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती है जो बीटा से काफ़ी ज़्यादा आगे है। तो ऐसे में अभी सोलाना की जो नेटवर्क है वो बीटा वर्जन पे ही यहाँ पर अभी काम कर रही है। जब भी कोई प्रोजेक्ट अभी इनिशियल स्टेज पे होती है तो जाहिर सी बात है कि उसमें कई सारे आपको प्रॉब्लम्स देखने को मिलते हैं और ख़ास करके वो प्रॉब्लम तब ज़्यादा आपको देखने को मिलते हैं जब वो प्रोजेक्ट बहुत अच्छी सर्विस यहाँ पे प्रोवाइड करती है। सोलाना की अगर हम बात करें तो इथेरियम का कंपटीटर्स इसे यहाँ पर माना जाता है और ख़ास करके इसके scalability, transaction fees, transaction time को लेकर इसे यहाँ पर जाना जाता है। इथेरियम के मुकाबले सोलाना में काफ़ी ज़्यादा हमें बचत देखने को मिलती है, चाहे इसके नेटवर्क को आप यूज करते हो, इसे आप विड्रॉल डिपॉजिट करते हो, तो इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे देखने को मिलते हैं इथेरियम के मुकाबले। अब चूँकि ट्रांजैक्शन फ़ीस कम है, ट्रांजैक्शन स्पीड ज़्यादा है, तो इसलिए बॉट्स सारे भी, कई सारे बॉट्स इसके नेटवर्क पर अटैक करते हैं और इस कारण से जो इसके एक्चुअली में जो इसके एनएफटी की बाइसेल होती है उसे मिंट करने के लिए इसके नेटवर्क में बॉट्स के थ्रू यहाँ पर अटैक किया जाता है, जिस कारण से अभी सोलाना में ये प्रॉब्लम हमें देखने को मिल रहा है। तो क्वेश्चन आती है कि क्या सोलाना को अभी सेल कर देना चाहिए अगर आपने इसे हाई प्राइस में बाय करके रखा है? क्या आपको सोलाना को बाय करनी चाहिए एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से? तो मेरे हिसाब से हो सकता है कि सोलाना के प्राइस में आपको और डाउन देखने को मिल सकता है। तो अगर आप इसको बाय करना हो तो डीसीए कर सकते हो, लेकिन आपको लूना को ध्यान रखना पड़ेगा कि जिस तरह से लूना में हमें देखने को मिला है कि किसी भी प्राइस में ये नॉन स्टॉपेबल स्टॉपेबल रही और इसकी प्राइस गिरती रही, तो हो सकता है कि इसकी प्राइस भी आपको थोड़ा सा डाउन देखने को मिले, क्योंकि जब मार्केट बेयर होती है तो अच्छे से अच्छे प्रोजेक्ट भी यहाँ पे हवा हो जाते हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं हर एक चीज़ का एक, एक डर होता है कि कहीं ये प्रोजेक्ट भी यहाँ पे ख़त्म ना हो जाए। तो अभी फ़िलहाल सोलाना की तरफ से कुछ खास बड़े अपडेट भी नहीं है और कुछ खास पैनिक वाले भी नहीं है, क्योंकि जो अभी फ़िलहाल इसके नेटवर्क पे हॉल्ट हुई थी वो अभी यहाँ पर ठीक हो चुकी है। लेकिन अगर फिर से ये न्यूज़ हमें देखने को मिलता है तो इसके प्राइस में फिर डाउन आपको देखने को मिल जाए। तो यहाँ पर मेरा मानना है कि अगर आप 50-60 डॉलर में बाय करके रखे हो तो आप चाहो तो यहाँ से एग्जिट कर सकते हो, कुछ पार्ट्स आप यहाँ पर एग्जिट कर सकते हो। दूसरी अगर हम बात करें हाई प्राइस में बाय कर रखे हो तो आपको होल्ड ही करना चाहिए। अगर आपने 100, 150, 200 डॉलर में बाय कर रखा है तो आपने होल्ड करनी चाहिए। तीसरी अगर हम बात करें तो अगर आप इसे यहाँ पर बाय करना चाहते हो तो थोड़ा सा वेट कर लें। अगर ये आपको थर्टी ट्वेंटी फाइव डॉलर पे आपको देखने को मिलती है तो उस समय आप बाय कर सकते हो, लेकिन कोई बड़ा अमाउंट आपको यहाँ पे नहीं लगाना है। कई सारे लोग कहते हैं कि सोलाना अभी फ़िलहाल आपको 200-500 डॉलर में देखने को मिल जाएगा, तो मेरा मानना है कि अभी फ़िलहाल ऐसी कोई चीज़ें आपको देखने को नहीं मिलेगी। ऑलरेडी इसकी मार्केट कैप 13 बिलियन डॉलर का है, तो उस हिसाब से अगर आप अंदाज़ा लगाओगे तो लगभग 40 बिलियन डॉलर के मार्केट कैप में इसकी प्राइस 120 डॉलर तक आपको देखने को मिलेगी। 40 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप अगर हम बात करें तो बहुत बड़ी मार्केट कैप होती है और बेयर मार्केट में ये हमें देखने को नहीं मिलता है। तो ऐसे में अभी फ़िलहाल अगर आपको बाय करना है तो थोड़ा सा वेट करनी है, लगभग 25-30 डॉलर पर आपको देखने को मिलता है तो आप उस टाइम बाय कर सकते हो।
और आपको उस टाइम डीसीए करनी है, ना कि एक बार में बाय करना है, और कम फंड के साथ ही आपको बाय करनी है, क्योंकि मेरा मानना है कि और भी कई सारे प्रोजेक्ट है जिसमें आप यहाँ पे अपने अमाउंट को यूज कर सकते हो। तो फंड को आपको डाइवर्सिफाई करना है और कुछ बड़ा अमाउंट आपको किसी भी प्रोजेक्ट में ज़्यादा आपको नहीं लगाना है। तो ये कुछ अपडेट थे सोलाना के बारे में, और मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा पैनिक वाली कोई बात नहीं है, प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो चुके हैं। लेकिन फिर से अगर आपको इस तरह के इसके नेटवर्क हॉल्ट होती है तो फिर इसकी प्राइस डाउन जा सकती है। तो कुछ आप चाहो तो यहाँ से इस प्राइस में डीसीए थोड़ा बहुत कर सकते हो, लेकिन बेटर होगा थोड़ा सा वेट करना। अगर इसकी प्राइस और डाउन देखने को मिलती है तो उस समय आप यहाँ पे बाय कर सकते हो। तो आई होप दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।